सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ ही बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ Terabox एप्लीकेशन को आप अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करेंगे। तो गाइस, अगर आप भी जानना चाहते हो Terabox एप्लीकेशन क्या है और उस एप्लीकेशन को हम अपने फ़ोन में कैसे यूज़ करें तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। तो गाइस, सबसे पहले इसके लिए करना क्या होगा, आपको प्ले स्टोर के अंदर जाना है और प्ले स्टोर में जाने के बाद सबसे पहले Terabox यहाँ पर एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड कर लेना है। अब गाइस, मैं आपको बता देता हूँ कि Terabox एप्लीकेशन है क्या। तो बेसिकली ये जो एप्लीकेशन है क्लाउड स्टोरेज एप्लीकेशन है, जिसके अंदर आपको जो क्लाउड स्टोरेज स्पेस मिल जाता है और गाइज यहाँ पर आपको एक हज़ार चौबीस जी बी तक आपको जो स्पेस मिल जाता है, जो कि गाइज आप अपने फ़ोन में यूज़ कर सकते हो, जिसके अंदर आप अपने फ़ोटोज़ वीडियोज़ सब कुछ यहाँ पर अपलोड करना चाहते हो तो कर सकते हो। बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स, बड़े बड़े वीडियो अपलोड करना चाहते हो वो भी इसके अंदर आप जो कर पाएंगे। तो इसके अंदर बहुत सारे फीचर आपको जो है मिलने वाले हैं। तो कैसे एप्लीकेशन को यूज़ करना चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले तो यहाँ पर हम एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। अब जैसे इस एप्लीकेशन को हम अपने फ़ोन में ओपन करेंगे उसके बाद सबसे पहले यहाँ पर आपको जो है इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर तो सबसे पहले आपको लॉगिन करना होगा अपना अकाउंट। तो आप गूगल के साथ भी लॉगिन कर सकते हो, फेसबुक के साथ कर सकते हो, यहाँ पर ईमेल के अंदर से भी आप अपने अकाउंट को जो है लॉगिन कर पाएंगे। तो चलिए मैं यहाँ पर अपना जो अकाउंट है वो लॉगिन कर लेता हूँ। तो गाइज़ यहाँ पर मैंने अपना जो अकाउंट है वो लॉगिन कर लिया। उसके बाद नीचे की साइड में आप देखेंगे यहाँ पर आपको जो एनेबल ऑटोमेटिक बैकअप का ऑप्शन मिलेगा और नीचे की साइड में आप देखेंगे तो आस्क मी लेटर है। तो यहाँ पर आपको आस्क मी लेटर करना है। अगर इसे इनेबल करेंगे तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर जो है बैकअप होना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, आस्क मी लेटर के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद इस तरह का जो इंटरफेस रहेगा वो हमारे सामने आ जाएगा। अब इसके अंदर क्या क्या फीचर मिलने वाले हैं, कैसे यूज़ करना, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले तो आप नीचे की साइड में आप देखेंगे तो यहाँ पर देखते हो आपको जो इतने सारे ऑप्शन मिलेंगे। जैसे यहाँ पर सेकंड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो अपना फाइल मैनेजर का ऑप्शन मिल जाएगा। ये जो रहेगा अपना स्पेस मैनेज करने का जो ऑप्शन रहेगा वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर जो सेकंड वाला ऑप्शन है इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इसके अंदर देखते हो enable photo backup, select and upload photos, यहाँ पर ये दो ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। तो अगर आप अपने फोटो को बैकअप लेना चाहते हो, बैकअप यहाँ पर कोई लेना चाहते हो तो वो भी आप ले सकते हो, और फोटो अपलोड करना चाहते हो उसके अंदर तो वो भी आप जो कर पाएंगे। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे इसमें आपको फोटो अपलोड करनी है। तो सेलेक्ट एंड फोटोज़ के ऊपर क्लिक करके गॉट it पे क्लिक करेंगे और उसके बाद अलाउ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमारी जो गैलरी का ऑप्शन है आ जाएगा। सेलेक्ट एंड अपलोड के ऊपर फिर से क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमें जो है गैलरी से फोटो अपलोड करने का जो ऑप्शन रहेगा वो हमें मिल जाएगा, ठीक है ना। तो इसमें से जो भी फोटो आप अपलोड करना चाहते हो यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। चलिए एग्जाम्पल के लिए ये वाला फोटो सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर नीचे की साइड में जो अपलोड वाला ऑप्शन है इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। तो उसके बाद देखते यूज़ सेलुलर डेटा और वेट फॉर वाईफाई। तो आप वाईफाई से करना चाहते हो तो वो भी कनेक्शन कर सकते हो और अपने डेटा से अपलोड करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। तो मैं अपने डेटा को सेलेक्ट करूंगा और डेटा से अपलोडिंग यहाँ पर जो स्टार्ट हो जाएगी और हमारा जो फोटो है वो अपलोडिंग हो चुका है यहाँ पर डेटा से, ठीक है ना।
तो इस तरह से गाइस जो भी आप फोटो अपलोड करना चाहते हो कर सकते हो। यहाँ पर ये फोटो अपलोड हो चुकी है। अब यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ से जो हम किसी को भी शेयर करना है तो इसे शेयर भी कर सकते हो। जैसे यहाँ पर नीचे की साइड में इसे डाउनलोड करने का भी ऑप्शन मिलेगा, शेयर करने का भी ऑप्शन मिलेगा, एडिट करना वो भी कर सकते हो और यहाँ पर डिलीट का भी ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ से अगर फोटो को डिलीट करनी है तो वो भी आप जो यहाँ से कर सकते हैं। तो डिलीट करनी है तो डिलीट भी कर सकते हो। उसके बाद यहाँ से हम बैक करेंगे। बैक करने के बाद यहाँ पर जो है एक और ऑप्शन रहेगा वीडियो वाला। वीडियो अगर आपको अपलोड करनी है इसके अंदर तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर वीडियो को अपलोड कर पाएंगे। अब इसके अंदर क्या होगा कि अपलोड करने के लिए यहाँ पर जो ये प्रीमियम का ऑप्शन बता रहा है यहाँ पर, तो जब भी आप प्रीमियम लेंगे इसके अंदर तो प्रीमियम लेने के बाद आप जो वीडियो को अपलोड कर पाएंगे। ये प्रीमियम में आपको फीचर यूज़ करने के लिए मिलेगा। प्रीमियम लेने के बाद कितने भी बड़े वीडियो अपलोड करने तो वो यहाँ से आप जो अपलोड कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पर लास्ट वाला ऑप्शन है जो कि गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो सेटिंग वाला ऑप्शन रहेगा। यहाँ से हम सबसे पहले बैक करते हैं। उसके बाद यहाँ से लास्ट वाला ऑप्शन मिलेगा, हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे। अब जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको जो पॉपुलर थीम वगैरह डिस्कवर का जो ऑप्शन है वो आपको देखने को मिलेगा। ऊपर की साइड में डिस्कवर का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर पॉपुलर थीम का जो ऑप्शन है वो यहाँ पर हमें जो देखने को मिल जाएगा। तो चलिए यहाँ पर हम क्या करते हैं, होम पेज के ऊपर क्लिक करते हैं। होम पेज के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो है हमारे सामने जो होम पेज है वो ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि इसके अंदर ऊपर की साइड में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जो टेरा बॉक्स प्रीमियम का ऑप्शन मिलेगा। तो अगर आप प्रीमियम बाय करना चाहते हो तो यहाँ से फिफ्टी परसेंट ऑफ है, यहाँ से आप बाय कर सकते हो, जिसके अंदर आपको टू टी बी तक यहाँ पर जो है फाइल जो स्टोर करने का जो ऑप्शन है स्टोरेज यहाँ पर आपको मिल जाएगा, जिसके अंदर हाई स्पीड डाउनलोडिंग भी मिलेगा, वीडियो बैकअप का भी ऑप्शन मिलेगा, फोर्टीन प्लस यहाँ पर और भी इसके अंदर जो फीचर आपको मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर जो भी फोटोज़ वीडियोज़ आज अपलोड करेंगे वो यहाँ पर देखने को मिलेगा। डॉक्यूमेंट्स एक अपलोड किया तो देखने को मिलेगा, फोटोज़ वीडियोज़ म्यूजिक जो भी अपलोड करेंगे वो यहाँ पर आपको जो देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ साथ यहाँ पर ऑफलाइन का भी ऑप्शन मिलेगा। ऑफलाइन में जो भी आप अपलोड करेंगे वो भी आपको देखने को मिल जाएगा। प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके सेम प्रोसेस यहाँ पर फोटोज़ के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर जो भी आप अपलोड करना चाहते हो अपलोड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर वो जो चीज़ है वो अपलोड हो जाएगी। तो यहाँ पर देखते हो ऑफलाइन में भी यहाँ पर ये अपलोड हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर फिर से हम होम पेज के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद अगर आप अपनी सेटिंग को देखना चाहते हो तो ऊपर की साइड में सेटिंग पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपका नेम आ जाएगा और जो भी स्टोरेज आपको यूज़ करने के लिए मिलेगा वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो अब यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, देखते हो इसके अंदर जो है आपको कितना स्टोरेज मिलेगा। तो सबसे पहले तो इसे यहाँ से क्लोज करेंगे। यहाँ पर देखते हो one zero two four G B मतलब एक हज़ार चौबीस जी बी यहाँ पर आपको जो है यूज़ करने के लिए मिल जाएंगे। साथ ही साथ कितना आपने यूज़ किया वो भी आपको देखने को मिलेगा और अकाउंट का भी नेम ऊपर के साइड में शो होगा, प्रोफाइल भी एडिट करनी है वो भी कर सकते हो। उसके बाद अपग्रेड करना है यहाँ से कर सकते हो, मैसेजिंग का ऑप्शन मिलेगा, शेयर करना है किसी फाइल को वो भी यहाँ से कर सकते हो। उसके बाद एक तो रिसाइकल बिन का भी ऑप्शन यहाँ पर आपको जो है मिल जाएगा। इसके अलावा देख सकते हो यहाँ पर ऑटोमेटिक बैकअप का भी यहाँ पर जो ऑप्शन आपको जो है देखने को मिल जाएगा। ऑटोमेटिक बैकअप है देख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर इसकी जो सेटिंग्स है वो इसके अंदर आपको जो है मिल जाएगी। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में इस सेटिंग को यूज़ कर पाएंगे। इसके अलावा यहाँ पर अगर आपके पास कोई भी ऐसी लिंक है, इंस्टाग्राम, फेसबुक, ऐसी कोई लिंक आती है अपने फ़ोन में बड़ी बड़ी वीडियो की टेरा बॉक्स की, जो कि गाइस टेरा बॉक्स एप्लीकेशन के अंदर आप उस लिंक को क्लिक करके टेरा बॉक्स के अंदर उन वीडियो को, बड़े बड़े वीडियो को जो डाउनलोड कर पाएंगे। तो इस तरह से गाइस आप अपने फ़ोन में टेरा बॉक्स एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हो। इस एप्लीकेशन के अंदर आपको क्लाउड स्टोरेज जो यूज़ करने के लिए मिल जाएगा।